Jai Hind, जय भारत। तो दोस्तों आज आपके लिए मैं ऐसी वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें top four best other centre और Self Centre के बारे में आपको बताऊंगा, जो कि आपके लिए बिल्कुल ये जान लो मतलब Selection आपका 100% हो जाएगा भाई, अगर आप थोड़ी प्रैक्टिस करोगे अपनी पढ़ाई पे और अपने फिजिकल पे भाई, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि मेरे जो सब्सक्राइबर हैं मुझे मैसेजेस करके और कमेंट करके बोल रहे थे कि भाई हमें इसके ऊपर वीडियो बनाइए कि जनवरी में सबसे बेस्ट सेंटर कौन सा रहेगा भर्ती देखने के लिए, क्योंकि जो भी सब्सक्राइबर मुझे बोल रहे हैं भाई उनका जो दिसंबर के महीने में किसी भी सेंटर पर फिजिकल क्लियर नहीं हो पाया, बट अब वो ये बोल रहे हैं कि भाई हम फिजिकल अपना प्रैक्टिस अपनी बढ़िया कर रहे हैं अब की बार, और जनवरी में हम किसी ना किसी सेंटर पर फिजिकल क्लियर कर देंगे भाई, ठीक है। तो उनके लिए वीडियो है, और जो भी भाई बंदा देखना चाहता है जनवरी में भर्ती तो उसके लिए भाई ये बेस्ट वीडियो रहने वाली है। तो ये वीडियो आपको एंड तक ज़रूर देख लेनी है। जैसे कि आप थंबनेल में देख पा रहे हो top four best other and self centre for Indian army. और जनवरी महीने की मैं आपको बताऊंगा जितने भी जनवरी में सेंटरों पे भर्ती निकली है, किस सेंटर में आपका Selection हो जाएगा उसके बारे में हम आपको बताने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे जैसे आपको बता दूं, यहाँ पे मैंने एक लिस्ट बनाई हुई है जो कि आप देख सकते हो। ये लिस्ट है ओनली बाई सोल्जर टेक के लिए, ठीक है। सोल्जर टेक में जो कैंडिडेट्स जाना चाहता है उसके लिए मैंने यहाँ पे ये बनाई है कैटेगरी। और मैं आपको बता दूं क्योंकि जनवरी मंथ में सोल्जर टेक्निकल की सबसे ज़्यादा सेंटरों पे भर्ती निकल रही है, तो इसलिए मैंने सोल्जर टेक की सबसे पहले बनाई है। जीडी की भी मैं आपको बनाऊँ बना, बताऊंगा, तो आप नेक्स्ट वीडियो के लिए Subscribe कर लेना हमारे यूट्यूब चैनल को भाई, ठीक है। और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना क्योंकि आपके प्यार और सपोर्ट की वजह से हम आज इस मुकाम तक पहुँचे हैं भाई, ठीक है। जैसे कि आप ऊपर लिखा हुआ है best centre for soldier tech january 2021 month rally list. तो टॉप यहाँ पे मैंने जैसे बताया top best other centre for other और Self Centre. तो यहाँ पे बहुत सारे बंदे ये बोलते हैं कि भाई मेरा सेंटर ये है और क्या मैं अपने में जाऊँ या दूसरे में जाऊँ, तो उनका भी डाउट आज क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले बात कर लें भाई, जो लिस्ट में मैंने सबसे पहले रखा है वन ई एम ई सेंटर सिकंदराबाद रखा गया है, जो कि 4 जनवरी को इस सेंटर पे भर्ती होने वाली है। तो एक फेक चार्ट जो बहुत निकल के आया था कि इस सेंटर पे भर्ती postponed हो रही है, तो वो ऐसा नहीं हो रही है भाई, ठीक है। मैं आपको फिर से क्लियर कर दूँ, ये इस सेंटर पर भर्ती होगी, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे सबसे बात कर लें कि इसमें अदर सेंटर का Selection होगा या नहीं। तो बात कर लें भाई, अदर सेंटर वालों का Selection होता है इस सेंटर में सोल्जर टेक और सोल्जर एविएशन में, क्योंकि इस सेंटर पे सबसे ज़्यादा अदर सेंटर आते हैं सोल्जर टेक्निकल और सोल्जर टेक्निकल एविएशन की भर्ती देखने के लिए। तो इसमें फुल चांस रहता है, बेशक से वो ब्रदर relation हो या फादर relation हो, क्योंकि इसमें भाई आपका जो फिजिकल के नंबर जुड़ते नहीं हैं, बस आपका जो पढ़ाई का जो जितना आप अच्छी पढ़ाई करते हो उस लेवल पे आपका सिलेक्शन होता है। अगर आप अच्छा पढ़ के जाते हो, अच्छा पेपर करके आते हो, 40 प्लस क्वेश्चन करते हो या 35 प्लस क्वेश्चन बिल्कुल राइट करते हो भाई, बेशक से आप अदर हो या Self Centre, आपका 100% सिलेक्शन होगा इस सेंटर में भाई, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप वन ई एम ई सेंटर में भर्ती देखने के लिए जा रहे हो और आप पढ़ाई में ठीक ठाक हो और बहुत अच्छे हो तो भाई टेक्निकल एविएशन की भर्ती ज़रूर देखना, 100% सिलेक्शन होगा। और, और इंडियन आर्मी की बेस्ट सबसे ट्रेड है, बेस्ट सबसे ट्रेड टेक एविएशन है भाई, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मैंने बता ही दिया। फिर बात कर लें एग्ज़ाम की, तो भाई 28 फरवरी 2021 को इसका एग्ज़ाम होने वाला है भाई, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आपको बता दिया। फिर नेक्स्ट बात कर लें यहाँ पे दूसरे सेंटर की, तो दूसरा सेंटर सिग्नल सेंटर आपका टू एस टी सी गोवा। तो आपको बता दूं पिछली बार जो टू एस टी सी गोवा में वैकेंसी खूब ठीक ठाक आई थी, आपको बता दूं। और इस सेंटर पे 1 फरवरी 2021 को भाई भर्ती होने वाली है, तो आप इस सेंटर में भी जा सकते हो। आप अगर आपका Self Centre तो बिल्कुल मत छोड़ना भाई इस सेंटर को, आप अपने खुद के सेंटर में ही देखें। Self Centre वाले तो अदर में ना जाएं, अपनी अपने सेंटर को छोड़ के। अदर सेंटर का भी भाई फुल चांस होता है, पिछली बार भी खूब चांस था, अब खूब बंदे सिलेक्शन हुआ था अदर सेंटर का। इसमें सोल्जर टेक में अगर आप देखना चाहते हो तो भाई देख सकते हो। और मैं आपको बता दूं इसका एग्ज़ाम 21 मार्च 2021 को होने वाला है। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप वन ई एम ई में भी ट्राई कर लेना और two S T S T two S T C में भी कर लेना, क्योंकि दोनों का एग्ज़ाम अलग-अलग होगा। और अपनी पढ़ाई बिल्कुल मत छोड़ना, बेशक से आप वन की देख रहे हो या टू एस टी सी की देख रहे हो भाई, ठीक है। दोनों का भाई आप भर्ती देखना और आप पढ़ाई पूरी अपनी अच्छी तरह रखना। फिर बात कर लें भाई सिग्नल का दूसरा सेंटर आता है वन एस टी सी जबलपुर। इस सेंटर पे 22 फरवरी 2021 को भर्ती होने वाली है, ठीक है। और यहाँ पे बता दूं कि इसमें भाई सेल्फ और अदर सेंटर का फुल चांस रहता है, क्योंकि इसमें भाई जो बंदे पकड़ पकड़े जाते हैं, क्योंकि पिछली बार 250 से 200 का बैच बना था और ना के बराबर यहाँ पे बंदे बैठे थे एग्जाम में, मेरे ख्याल से 150 या 200 के बीच में टेक्निकल में बैठे थे, तो उसमें बहुत अदर सेंटरों का सेंटर का सिलेक्शन हुआ था। तो आपको यही बोलूँगा अगर आपकी रनिंग अच्छी है इस कि आपका 5 टाइमिंग या 5:10 या 5:20 है तो आप जब भी जाना इस सेंटर में, क्योंकि इसमें भाई जो ग्रुप बनता है बहुत हाई ग्रुप बनता है, मतलब दो सौ ढाई सौ का बनता है। तो आप इसलिए इस सेंटर में अगर रनिंग निकाल सकते हो तो जब ही जाना भाई, ठीक है। अगर रनिंग आपकी कमज़ोर है तो आप मत जाना इस सेंटर में। फिर चौथे नंबर पे जो आता है भाई आपका बीईजी सेंटर किरकी आता है। इस सेंटर पे भाई वैसे तो मैं आपको बता दूं सिलेक्शन का कम ही चांस रहता है, क्योंकि इसमें कास्ट आ जाती है जिसमें सिख और आपका मुस्लिम और कुछ आपका एक और है जो मेरे ख्याल से है, मैंने वीडियो बनाई हुई है, उनको ही पहले प्रायोरिटी दी जाती है इस सेंटर में और फिर बाद में अदर कास्ट को लिए जाते हैं। तो भाई उनके लिए बेस्ट सेंटर रहेगा जो जिसमें कास्ट मांगी गई है वो इसमें देखना, अदर सेंटर वाले मत देखना, क्योंकि इसका जो एग्ज़ाम होगा वन ई एम ई सेंटर के साथ होगा, तो इससे बेटर आप वन ई एम ई सेंटर में भर्ती देखने के लिए चले जाना भाई, ठीक है। ये मैंने इसलिए डाल दिया जिससे आप कंफ्यूज ना हो और आप किरकी में ना चले जाएं भाई, ठीक है। इससे बेस्ट सेंटर भाई वन एम ही रहेगा। अगर आप अदर सेंटर नहीं देखना चाहते हो तो भाई आप इसमें हंड्रेड परसेंट देखना। अगर किरकी आपका Self Centre है तो भाई आप इसी में ही देखना, ठीक है, आपका हंड्रेड परसेंट Selection होगा भाई, ठीक है। जैसे कि मैंने यहाँ बताया अदर सेंटर का नो चांस रहता है सोल्जर टेक्निकल में, इस सेंटर में वैकेंसी कम आती है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को शेयर कर देना, Subscribe कर देना और Jai Hind जय भारत।